29 सितंबर 2016 की तारीख भारतीय इतिहास की वह तारीख है जिसे सालों सालों तक याद किया जाएगा। इसी दिन भारतीय सेना के उत्तरी कमान की चौथी और नौवीं बटालियन की स्पेशल फोर्स पारा कमांडो ने पाकिस्तान में घुसकर पाकिस्तान के दर्जनों आतंकियों को निस्तारित करके सही सलामत वापस आ गए थे। लेकिन pok सर्जिकल स्ट्राइक से पहले भी इसी पैरा कमांडो टीम ने ऐसा ही सर्जिकल स्ट्राइक म्यांमार में घुसकर वहां चल रहे आतंकियों के कैंपों को नष्ट कर दिया था। सेना के इस स्पेशल पारा कमांडो फोर्स ने देश के लिए जो किया उसे देशवासी लंबे वक्त तक याद करते रहेंगे। आपको बता दें पारा कमांडो भारतीय सेना के पैराशूट रेजिमेंट की स्पेशल फोर्स की यूनिट है। पारा कमांडो की सबसे बड़ी खूबी स्पेशल ऑपरेशन, डायरेक्ट एक्शन, बंधक समस्या, देश में आतंकवाद विरोधी अभियान, गैर परंपरागत हमले, विशेष टोही मुहिम, विदेश में आंतरिक सुरक्षा, दुश्मनों को तलाशना और उन्हें तबाह करने जैसे कामों में इन्हें महारत हासिल है। आपको बता दें भारतीय पैरा कमांडो फोर्स देश में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी सफलतापूर्वक कई सारे ऑपरेशन में आतंकियों को तबाह कर चुके हैं। दरअसल पारा कमांडो की अपनी यूनिट और सेना के अलग अलग यूनिटों से जवानों को सिलेक्शन किया जाता है। पूरे तीन महीने तक इनकी सिलेक्शन चलती है। इसी दौरान जवानों को थकावट, शारीरिक और मानसिक यातना से गुजरना पड़ता है। एक पैरा कमांडो की दिन की शुरुआत शरीर पर 60 से पैंसठ किलो वजन और 20 किलोमीटर तक की दौड़ से शुरू होती है। एक पैरा कमांडो को बनाने में तीन साल तक की वक्त लगता है। आपको बता दें पारा कमांडो की ट्रेनिंग के दौरान ही 90 परसेंट जवान ट्रेनिंग छोड़ देते हैं, लेकिन बचे 25 परसेंट जवान दुश्मनों के लिए मौत का दूसरा नाम होते हैं। ये कमांडो ऐसी मौत देते हैं आतंकवादियों को कि उनकी रूह कांप उठती है। चाहे जैसी भी परिस्थिति हो ये कमांडो उसे पार कर अपने लक्ष्य को भी कर सही सलामत वापस चले आते हैं। दरअसल रात का काला अंधेरा हो या फिर दिन की तपती धूप हो, इन पारा कमांडो को कोई फर्क नहीं पड़ता, तभी तो ये कहर कहलाते हैं।